अच्छा भाई, आप इतनी कंट्रीज घूम रहे हो, तो ऐसी कोई कंट्री के बारे में बात करते हैं जो जहाँ पे आपने बहुत लग्जरी देखी हो, मतलब बहुत ultra luxurious life other than Dubai. Dubai के बारे में कहते हैं कि बहुत लग्जरियस है, तो और भी कोई कंट्री जो उससे ज़्यादा बड़ी?
Monaco without a doubt, Monaco दुनिया की सबसे लग्जरियस कंट्री आप उसे कह सकते हो। दुबई दुबई लग्जरियस है, पर दुबई की दूसरी साइड भी है, बिल्कुल गरीबी भी है। मोनाको बहुत छोटी कंट्री है, वर्ल्ड की थर्ड या फोर्थ स्मॉलेस्ट कंट्री है, इटली के बिल्कुल साथ में, फ्रांस के एकदम साउथ में। बहुत छोटी कंट्री है। ऐसी कंट्री आप पैदल चल के आधे घंटे में सारी कंट्री ईजिली देख सकते हो। मैंने पैदल चल के सब देख लिया था। उनकी कैपिटल सिटी है मोंटे कार्लो, वही एक मेन शहर है। उधर कैसीनो है मोनाको का, मोंटे कार्लो कैसीनो, और यॉट क्लब है मोंटे कार्लो यॉट क्लब। तो दुनिया के सारे बिलियनियर्स ना उधर आते हैं अपनी यॉट्स दिखाने, शो ऑफ करने के लिए और कैसीनो में पैसे लगाने के लिए। भयंकर शो ऑफ है भाई वहाँ पे। इतना छोटा सा देश भी मानो आप पैदल चल के आधे घंटे में पूरा देश घूम सकते हो, उसमें भी super cars, Ferrari, Lamborghini, Rolls Royce, normal गाड़ी आपको ही मान लो इंडिया के एक करोड़ से कम आपको वहाँ कोई गाड़ी ही नहीं दिखेगी। मतलब भाई आ, मेरे को तो गाड़ियों की इतनी नॉलेज नहीं, पर मेरी आंखें भी ऐसे ऐसे, अभी ये अभी ये, अरे ये तो उस मूवी में देखी थी, उसमें गाड़ियाँ चलती ही वहाँ पे सिर्फ वो है। अब वहाँ पे मेरे को रुकना भी था एक रात, तो मैंने होटल सर्च करे उसमें, तो भाई कोई सस्ता होटल नहीं है ऐसे देश में, कहाँ सस्ते होटल मिलने, एक दो लाख तीन लाख रुपए एक रात का किराया। पर एक बहुत छोटा सा कमरा था जो मेरे को ऑनलाइन काफ़ी रिसर्च के बाद मिला, वो पूरे देश की सबसे सस्ती प्रॉपर्टी थी भाई वो। मतलब ये सोफा है ना, ऐसे ऐसे दो सोफे, बस इतना कमरा था वो, और वो था पंद्रह हज़ार रुपये एक रात का। और उसमें भी मेरे ख्याल दो तीन बजे चेकआउट करो, सुबह नौ दस बजे खाली कर दो।
अरे तेरी,
भाई दस हज़ार का यहाँ पे अच्छा खासा होटल मिल जाता है, बढ़िया थ्री फोर।
सबसे बढ़िया फाइव स्टार मिलता है पंद्रह हजार पर नाइट में।
और मेरे को ना वहाँ पे जिम जाना था, जैसे मैं ट्रैवल करते टाइम डे पास लेके जिम जाता हूँ, और देश में आमतौर पे जो डेली पास मेरे को जिम का पड़ता है इंडिया के हज़ार रुपये पाँच सौ रुपये इसके बीच में रहता है। तो मैंने वहाँ पे गूगल करा, दो तीन जिम्स थे, काफ़ी अच्छे जिम लग रहे थे। मैंने कॉल करा भाई आपका डेली पास कितने का है, तो उसने मेरे को यूरोज में बताया था, पता नहीं कितना था, लेकिन वो इंडिया के मेरे ख्याल लाख रुपए के अराउंड एक दिन का जिम का पास था वहाँ।
अरे तेरी।
मतलब देख लो
और भाई फूड कितना एक्सपेंसिव, वो तो और ज़्यादा होगा।
भाई, फूड तो होना ही था क्योंकि वो रेस्टोरेंट्स कैफे से सारे बहुत महंगे, लेकिन मैंने एक सुपरमार्केट ढूंढी, उससे मैं ले गया अपना दूध, और मैंने दूध पी के रात गुजारी वहाँ पे। दो लीटर दूध धीरे धीरे पिए गया। दूध भी बहुत महंगा।
दूध कितने का था? पच्चीस हज़ार का।
नहीं नहीं दूध तो कितना अपने इंडिया के हजार रुपये में आ गया था मेरा सामान खाने का।
भाई वहाँ लोग करते क्या है ऐसा जो इतने वहाँ के पे अमीर लोग आते हैं या?
हाँ आते हैं, वहाँ का आदमी अमीर नहीं है, पूरी दुनिया के अमीर लोग वहाँ पे आके रहते हैं टेम्परेरीली, फिर चले जाते हैं। वहाँ के लोकल्स तो बहुत थोड़े हैं, बहुत थोड़े, ना के बराबर, कोई दिखेगा ही नहीं।
मैंने आपका वो वाला व्लॉग देखा था तो उसमें यॉट्स खड़ी थी बड़ी बड़ी, तो सब लाके वहाँ पार्क कर देते।
हाँ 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 हाँ, वहाँ बस पार्क करते हैं, कुछ दिन रुकते हैं, लग्जरी होटल्स में रुकते हैं, कैसीनो में पैसे लगाते हैं, अपनी गाड़ियाँ शो ऑफ करते हैं। एक बड़ा बड़ा बिलियनियर है वो कॉन्टैक्ट्स बनाते हैं और बड़े बिलियनियर से मिलके वहाँ।
ओके।
तो एक मीटिंग पॉइंट है दुनिया के सबसे अमीर लोगों का, मीटिंग पॉइंट है, नेटवर्किंग।
नेटवर्किंग। ओके
और पार्टी भी तगड़ी होती होंगी फिर तो उनकी।
भाई पार्टी होती होगी पर उस लेवल की पार्टी ना मैं अफोर्ड कर सकता था ना मैंने सोचा।
कौन घुसने देगा, मैं बैग टांग के बस में आया हूँ, वो रोल्स रॉयस यॉट वाले।
सही कहा भाई, ये तो हमारे साथ लंदन में ही हो गया था। हम पहुंचे पैदल पैदल एक हाई एंड क्लब में, वहाँ पे क्लब्स में घुस रहे थे बीस पाउंड, तीस पाउंड, चालीस पाउंड देखिए एंट्री। हम पहुंचे तीन लौंडे देसी ब्राउन, हमने कहा अंदर, हम जाकर रोक लिया, कहाँ जा रहे हो?
हाँ
हमने कहा अंदर जा रहे, कहाँ जा रहे हैं?
हाँ
मतलब इंग्लिश में बात कर रहे थे। कह रहे कि तो उन्होंने देख लिया तो पैदल आया, वहाँ पे खड़ी है लैम्बोर्गिनी फरारी, लाइन से खड़ी हुई है, ठीक है, पार्क करके अंदर घुस रहे लोग।
हाँ,
कह रहे वन थाउजेंड पाउंड, एक लाख रुपए की एंट्री एंट्री। हमने कहा नहीं भाई।
हमने कहा चलो भैया वापस घर चलो।
ये शो ऑफ तो होता है
हर जगह है भाई ये।
ये कुछ कंट्री जैसे मैंने पिछले पॉडकास्ट में बताया था, Germany, Sweden, Denmark, Belgium, Netherland, इधर छोड़ के हर जगह।
ये वैसे ना जज भी कर लेते हैं भाई ज्यादातर, देख के ना आदमी को पहले ही कर लेते हैं, देगा या नहीं देगा।
हाँ हाँ कर लेते हैं,
इंडिया में भी कर लेते हैं,
कर
भाई ऐसे ही कोई ओवररेटेड कंट्री बताओ जो आपको लगता हो कि ये तो ज्यादा हवा बना रखी है।
कंट्री नहीं भाई, एक सिटी है, मैं हर बार बोलता हूँ और दोबारा बोल रहा हूँ, Paris. Paris दुनिया की सबसे ओवररेटेड सिटी है भाई मेरे मेरे हिसाब से, बहुत ही ज़्यादा ओवररेटेड भाई। एक तो सबसे ज़्यादा मोस्ट विजिटेड कंट्री वर्ल्ड की फ्रांस ही है शायद, और सिटी भी Paris है। तो पूरी दुनिया की भाई पहली टूरिस्ट डेस्टिनेशन आईफिल टावर देखना है, Paris जाना है। फ्रांस की उन कैफेज में, वो फ्रेंच बेकरी में बैठ के हमें क्रॉसो खाना है, वहाँ पे सैंडविच खाना है, कॉबलस्टोन की सड़कें है। सिर्फ ये इमेज हमें पता है क्योंकि ये इमेज हमें दिखाएगी इंस्टाग्राम रील्स पे, सिर्फ आपको ये दिखेगी। कोई एक मेरे ख्याल एमिली इन Paris करके कोई सीरीज है, कुछ ऐसे है, उसमें भी मैंने देखी नहीं पर मैंने सुना उसमें बहुत अच्छे से दिखाया है, जो कि है कुछ चीज़ बहुत थोड़ा पार्ट बहुत अच्छा है, बाकी फ्रांस उससे बहुत गुना अच्छा है।
हाँ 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 हाँ।
फ्रांस ओवररेटेड नहीं है, फ्रांस बहुत अच्छा है, लेकिन मैं सिर्फ Paris की बात कर रहा हूँ, बाकी सिटीज़ को नहीं बोल रहा। भाई Paris में ना आप बिल्कुल सेफ सिटी नहीं है। एक तो रात को आप वहाँ पे अकेले वॉक नहीं कर सकते रात के टाइम, लड़ी क्राइम है बहुत ज़्यादा यूजुअली, और क्राइम्स करने वाले रेफ्यूजीज़ है वहाँ पे, जो रेफ्यूजीज आके बसे हुए हैं या फिर ब्लैक्स है यूजुअली, वो रात को इलीगली ड्रग्स बेचते हैं बहुत ज़्यादा, दारू बेचते हैं।
क्राइम है उधर भी।
इवन आईफिल टावर के नीचे आप जाओगे आपको आधे इंडियंस मिलेंगे, आधे अफ्रीकन्स मिलेंगे जो वहाँ पे दारू बेच रहे होते हैं ब्लैक में। तो वो जो अफ्रीकन है उनका वहाँ पे दबदबा है, तो वो इंडियंस को रुकने नहीं देते, वो भगा देते हैं। तो जैसे वो ब्लैक्स इधर उधर होते हैं तो अपने पंजाब साइड के इंडिया के लोग या जो भी हरियाणा के और स्टेट्स के जो वहाँ पे इलीगली गए हुए, फिर वो आके कीरिंग्स बेचते हैं, दारू बेचते हैं टूरिस्ट को, हम जैसे को कि मेरे से कीरिंग खरीद लो। फिर वो नीचे एक झोला सा बिछा लेंगे, चद्दर सी, उस पर अपने कीरिंग दारू रख देंगे। जैसी पुलिस आती है वो लेके भागते हैं। फिर ब्लैक्स को वो दिख जाए कि भी तू इधर क्यों बेच रहा था, उन्हें वो पीटते हैं ब्लैक्स कि भी हमारा इलाका हमारी टेरिटरी है। और रात को मगिंग वगैरह, चोरी रॉबरी बहुत ज़्यादा होती है, बिल्कुल भी सेफ नहीं है वॉक करना, क्राइम बहुत ज़्यादा है। और इतनी गंदगी है ना, इतनी गंदी सड़क है भाई वहाँ पे, डस्टबिन खुले पड़े हैं सारी तरफ, वहाँ पे कचरा पड़ा है, ट्रैश पड़ा है, कोई भी फ्लाई ओवर है, कोई भी पुल है, उसके नीचे आप देखोगे लोग रेफ्यूजीज है यूजुअली, जो भी कहीं से भी आए है, लेट से सीरिया से या कहीं से भी आए है, वो टेंटों में रहते हैं, वहाँ पे गंदगी बिछा रखी है। अब वो देश अपने देश में जिस भी हिसाब से रहते थे वो ठीक है, अब वो एक नए देश में आके रह रहे हैं पर वो अपने रूल्स के हिसाब से रह रहे हैं। अब उन्हें भी हम पूरी तरह गलत नहीं बोल सकते, उनकी सरकार को भी Paris को नहीं गलत बोल सकते, पर बहुत ज़्यादा मिसमैनेजमेंट है। कोई सबसे गंदी सिटी है जिधर ड्राइविंग करना सबसे मुश्किल है वेस्ट में, डेवलप्ड कंट्रीज में, तो वो Paris है। इंडिया की तरह ड्राइव करना है वहाँ पे, दिल्ली की तरह ही कोई भी किसी ने गाड़ी उड़ा दी। अब इंडियंस तो भाई हमारी मजबूरी है, इतनी बड़ी पॉपुलेशन है तो हम ऐसे गाड़ी चलाते हैं।
उधर भाई लोगों को सिविक सेंस नहीं है, सिविलाइज नहीं है, वो लोग कुछ भी गाड़ी चला दी। मेन चीज़ भाई, अब जैसे आप लैटिन अमेरिका में हो या आप स्पेनिश बोलने की ट्राई करो, आप गलत स्पेनिश बोलोगे तो वो आदमी खुश होएगा, भाई मेरी भाषा बोलने की कोशिश कर रहा है, वो आपको करेक्ट करेगा और आपकी बात खुद कंप्लीट कर देगा और आपकी मदद करेगा। वैसे ही आप इंग्लिश बोल रहे हो, अगला आदमी सोचेगा कोशिश कर रहा है, इंग्लैंड में आदमी आपकी मदद करेगा। इंडिया में कोई हिंदी बोल रहा है, मदद करेंगे। फ्रांस में अगर आप फ्रेंच बोल रहे हो और आपकी फ्रेंच, पहली बात तो इंग्लिश बोलोगे तो चिढ़ जाएंगे, बोलेंगे फ्रेंच बोलो, हम इंग्लिश नहीं बोलेंगे। आप फ्रेंच बोलोगे और आपकी फ्रेंच थोड़ी भी गलत है, एक्सेंट ठीक नहीं है, बोलेंगे ठीक से पहले फ्रेंच सीख फिर बात करना। भाई बहुत रूड है फ्रांस के लोग, स्पेशली Paris में, यूजुअली बड़ी सिटीज़ में थोड़े ज़्यादा रूड होते हैं, बहुत गंदगी है। और मैं यूँ नहीं कह रहा दुनिया की सबसे गंदगी वाली सिटी है, पर जितना अच्छा उसे पोर्ट्रे किया जा रहा है उतनी नहीं है। जो गैप है ना गंदगी में और अच्छाई में, वो बहुत ही बड़ा है, इसलिए सबसे ज़्यादा ओवररेटेड सिटी वर्ल्ड की Paris है। और मैं नहीं, जो भी ऐसे लोग हैं जिन्होंने पूरी दुनिया घूमी है, बहुत सारे लोग इस बात से एग्री करते हैं और मानते हैं Paris दुनिया की सबसे ओवररेटेड सिटी है।
मुझे लग रहा है उन्होंने सिर्फ वो एफिल टावर वाला जो एरिया वो क्लीन करके रखा हुआ है बस।
हाँ वो भी नहीं है। एफिल टावर के आप थोड़ी सी दूर जाओ आसपास, ठीक है, आप फोटोज खींचोगे उधर आपको कुछ नहीं दिखेगा। थोड़ा सा चल के आप दूर जाओगे वही गंदगी शुरू, इलीगल इमिग्रेंट्स है, आपके साथ कोई गाली दे के बात कर सकता है। इतना महंगा भाई, इतना महंगा, आप कोई टैक्सी लो और आपके थोड़ी सी दूर भी जाना हो चालीस पचास यूरो आपका टैक्सी का खर्चा आना है, मतलब आपके चार पाँच हज़ार तो टैक्सी के लगने हैं, तीन चार हज़ार कहीं भी जाने के, और बहुत महंगा, अफोर्ड नहीं कर सकते आप Paris में एज ए टूरिस्ट भी। और cost of living अगर आप वहाँ पे जॉब करो रहो तो, तो बहुत ही महंगा है, एज ए टूरिस्ट भी हर चीज़ बहुत महंगी पड़ती
भाई मैंने तो ये भी सुना है कि जो अपन यूथोपिया वाले स्कैम्स कर की बात कर रहे थे, एफिल टावर के पास भी लड़कियां आती है बात करने और वो वॉलेट वगैरह निकाल लेती हैं और आपका पासपोर्ट आपको डस्टबिन में फेंका मिल जाता है, वॉलेट मिल जाता है लेकिन कैश गायब होता है। तो कैश मगिंग भी बहुत ज़्यादा होती है उधर।
है। ये स्कैम मैंने और जगह सुना है, पर हाँ Paris में भी डेफिनेटली होता है, हर जगह होता है ये वाला स्कैम।
भाई एफिल टावर के एरिया में काफ़ी पीडी भी चलती रहती है, लोग ओपन में ही लगे रहते हैं, पब्लिक डिस्प्ले ऑफ अफेक्शन, मतलब चुम्मा चाटी ओपन में।
हाँ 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 हाँ, ये तो यू, सारे ही है, यूरोप में, अमेरिका में, सारे ही है, हर जगह ही है।
हाँ हर जगह ही है ये तो भाई।
पर जिस चीज़ पे मैं ज़्यादा क्रिटिसाइज करता हूँ ना कि भी सिर्फ वो चकाचौंध जो दिखाई जाती है ना, वैसा नहीं है Paris पूरा। वो सिर्फ वो छोटा सा पार्ट है, एक उनका आर्क दे, मैं नाम भूल गया, एक वो जो उनकी आर्क है पॉपुलर, वो एक उनका वो चर्च है जिसमें आग लगी थी, नोट्रे डेम शायद, और एफिल टावर। ये तीन जगह छोड़ के आप आसपास जाओ, उनकी गलियों में देखो, कुछ अच्छी गलियां भी है, कॉबल स्टोन्स है, अच्छे कैफेज है, फ्रेंच बेकरीज बहुत अच्छी है नो डाउट, पर बहुत ओवररेट कर रखा है बहुत ज़्यादा।
भाई अब थोड़ा ना दूर चलते हैं, इस Paris से दूर चल के ऑस्ट्रेलिया आते हैं, उसकी तरफ आते हैं।
अच्छा,
वो बेल्ट कवर करी है आपने, क्या सीन है वहाँ पे?
हाँ वहाँ का एक्सपीरियंस बताओ।
वो बेल्ट कवर करी है?
हाँ वो भाई पैसिफिक ओशियन वाली कंट्रीज है और ओशियाना या ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट बोल देते हैं। इसमें मैंने ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड जहाँ मैं भी जाने वाला हूँ, इन दो कंट्रीज़ के अलावा बाकी जितनी भी तेरह चौदह कंट्रीज़ बची वो सारी मैंने कर ली। तो भाई ये छोटी छोटी कंट्रीज़ है, बहुत छोटी, और बहुत थोड़े लोग हैं यहाँ पे। जैसे कि एग्जांपल देता हूँ, नाउरू वर्ल्ड की, वो भी सेकंड थर्ड स्मॉलेस्ट कंट्री है। तो नाउरू गया था मैं, उस देश में क्या करा भाई, आ, एक मेरे ख्याल न्यूजीलैंड का आदमी आया था, वो बोला कि भी इधर फॉस्फेट बहुत है, क्योंकि बर्ड्स की माइग्रेशन होती है, वो माइग्रेशन में वो जाते हैं इस आइलैंड पे, नाउरू कंट्री के ऊपर वो बीट करती थी। बीट करने से वहाँ पे फॉस्फेट इकट्ठा हो गया। अब फॉस्फेट काम करता है एज अ फर्टिलाइजर। तो उस आदमी ने सोचा मैं ये फर्टिलाइजर न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में बेचूंगा। तो उन्होंने एक कंपनी बना दी, सेटअप कर दिया, फार्मर्स को देते थे आधा पैसा एक टन का रेट, और वो बिकता था ऑस्ट्रेलिया में दो सौ रुपये एक टन का रेट, मतलब दो सौ चार सौ रुपये रेट पे वहाँ पे फॉस्फेट बेचते थे, और वो देश पूरा एक्सप्लॉइट कर दिया। नाउरू जो कंट्री थी वो आज से मतलब नाइनटीन सेवेंटीज़ के around, if I am not wrong, exact year में भूल गया, मतलब यूँ मान लो आज से पचास साल पहले दुनिया की सेकंड रिचेस्ट कंट्री थी in terms of per capita G D P. Saudi Arabia number one, क्योंकि तेल बहुत था उनके पास, कि भी ये कंट्री की पूरी जी डी पी ले और पॉपुलेशन से डिवाइड कर दे हर आदमी की इससे कितनी जी डी पी आई, तो सबसे अमीर सेकंड नंबर पे थी नाउरू कंट्री। भाई इतना पैसा आ गया उनके पास, इतना फॉस्फेट मिला, इतना फॉस्फेट एक्सपोर्ट होने लगा, तो ना लोकल जो भी लोग थे पॉलिटिशियंस वो भी उसमें मिल गए, क्योंकि ब्रिटिशर्स और न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया वाले फॉस्फेट निकाल रहे थे, तो अब वो जब तक रूल पास नहीं करेंगे वो कैसे निकाले, तो पॉलिटिशियंस भी मिल गए, सारा फॉस्फेट उस देश का एक्सट्रैक्ट होता गया। लेकिन उसके बहुत ज़्यादा एनवायरमेंटल कंसिक्वेंसेज हो रहे थे, उनकी जो मरीन लाइफ थी, समुद्री जीव खराब हो रहे थे, धरती उनकी पूरी खराब होगी। अब वहाँ पे लोकली कुछ भी उग नहीं सकता, सब्जी वगैरह कुछ भी हेल्दी खाना नहीं उग सकता उस देश में। छोटा सा देश है वो देश, मैंने पूरा पैदल चल के पार करा था, इक्कीस किलोमीटर की रोड है, चार घंटे मैंने पूरा देश को पैदल चला था। और अब मतलब पचास साल बाद वो दुनिया के सबसे गरीब देशों में से एक देश है, क्योंकि पॉलिटिशियंस इतने करप्ट हो गए, उन्होंने सारा देश बेसिकली बिकवा दिया ताकि लोग शोर ना मचाए, हर इंसान को दे दी सरकारी नौकरी, जिसकी भी एज है सरकारी नौकरी, लोग खुश भाई सरकारी नौकरी है, हेल्थ केयर बिल्कुल फ्री, एजुकेशन फ्री, कॉलेज के लिए तुम ऑस्ट्रेलिया जाओ सरकार खर्चा देगी, लोग इतने खुश भाई ड्रीम लाइफ जी रहे, क्या देश है ये तो। पर अंदर ही अंदर वो देश खोखला होता गया, सारी उन उन्होंने बाहर इन्वेस्ट कर दी, अपनी एयरलाइन बना दी, होटल्स खोल दी नाउरू वालों ने, नाउरू एयरलाइन बना दी, बाहर अपने स्काई स्क्रैपर्स बना दी और देशों में होटल की चेन खोल दी। पर अंदर से जैसे ही उनका फॉस्फेट खत्म हुआ ये देश बैकआउट कर गए और इनके पास खुद अपना कुछ बचा नहीं। तो भाई अब वहाँ पे ये हाल है, लोग बहुत ही ज़्यादा मोटे हो गए, ओबीज हो गए, क्योंकि हेल्दी खाना कुछ है नहीं, सब पैकेट खाना आता है और उसमें इतनी शुगर, स्वीटनर्स, प्रिजर्वेटिव्स ऑस्ट्रेलिया से। और एक बार सुपरमार्केट में दूध खत्म हो गया ना, लेट से दूध खत्म हो गया, अब अगला स्टॉक आएगा छः हफ्ते बाद, तो छः हफ्ते तक उस देश में दूध ही नहीं होएगा, क्योंकि वो कंटेनर्स में आते हैं ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड से सामान, और वो छः हफ्ते लगते हैं शिप को वहाँ पे आने में। तो इतना बुरा हाल हो गया भाई उस देश में। मैं पैदल चल रहा था ना, ऐसी ऐसी सुपर कार्स, लग्जरी कार्स सड़क पे खड़ी है, उनके जंग लगा पड़ा है, महंगी गाड़ियाँ, महंगे घर जो दिख रहा है भाई ये लग्जरी घर होगा, उसमें आज से पचास साल पहले जिसमें ए सी फिट हो तो कैसा घर होगा भाई। ऐसे ऐसे घर अबेंडेंट पड़े हैं, जंग लगा हुआ है, उसमें कोई नहीं रह रहा, क्योंकि अब उसमें कोई रहना अफोर्ड नहीं कर सकता, बिजली के पैसे कहाँ से देगा। लोग इतने गरीब हो गए, सब अंदर से खोखला हो गया, नौकरियां सब चलेगी, देश का पैसा होती ही वो पॉलिटिशियंस कर गए ऑस्ट्रेलिया में शिफ्ट। उन्होंने ब्रिस्बेन में जो भी बड़े बड़े लोग थे अपनी प्रॉपर्टीज बना ली, देश को छोड़ गया। अब भाई वो देश सड़ने लग रहा है, लोगों की हालत बहुत बुरी है, खाने को कुछ नहीं है, गरीबें मर रहे हैं, वो दस बारह हज़ार उनकी पॉपुलेशन है, बहुत बुरा हाल है उस देश का।
ये अंग्रेज ना है ही दीमक की तरह, कहीं घुस गए तो उसे खा जा देश है साले,
हाँ भाई, हाँ बिल्कुल चूस लेते हैं भाई ये देश को, खोखला कर दिया हाँ पूरा।
जूस निकाल लें पूरा और फिर भगो अपने देश को।
हाँ, और वो बेचारे शरीफ लोग उनका पागल बना के ले गए।
तो ऐसा होता है भाई। ऐसी और देश है, एक टुवालू है, वो भी छोटा सा देश है, उससे वर्ल्ड की लीस्ट विजिटेड कंट्री कहा जाता है। वो बस समुद्र के अंदर एक बस सीधा सा देश है, वो किसी भी दिन बड़ी लहर आई वो देश डूब जाएगा। दो मीटर ऊपर है वो समुद्र से, बस छः फुट ऊपर है समुद्र से। लोगों के घर समुद्र से हर चीज़, और दो सौ मीटर चौड़ा है वो आइलैंड सिर्फ। उनका वाइडेस्ट पॉइंट तो चार सौ मीटर चौड़ा है सबसे वाइडेस्ट जो है, पर आमतौर पे सौ डेढ़ सौ मीटर चौड़ा है समुद्र के बीच में। कोई भी बड़ी लहर आई वो देश बस डूब जाएगा, यूँ समझ लो। सुनामी या कुछ आए तो गायब है वो। तो ये हाल है उन देशों का भाई। तो अभी विजिट कर लिए तो कर लिए। एक देश समोआ है, उसके बारे में बताता हूँ। The rock सब जानते हैं, रिकिशी देखते थे हम डब्ल्यू डब्ल्यू ई में, एक उमागा आता था वो जो खाता था, तो ये सारे समोआ के। The rock का नाना समोआ का था। तो समोआ कंट्री है वो, उधर का एवरेज वेट एक मेल का एक सौ पाँच किलो है। तो हर आदमी भाई, मतलब मैं एक आम इंडियन से साइज में बड़ा हूँ, पर जब मैं उस देश में लैंड हुए, प्लेन में लैंड हुआ ना, मेरे को यूँ फील होता है मैं एक टूथपिक हूँ भाई। मैं यूँ बैठा हुआ आया था, इतने इतने चौड़े लोग भाई, इतने बड़े अलमारी जैसे लोग सारे, बहुत लंबे, छः साढ़े छः फुट उनकी हाइट, और एक सौ पाँच किलो तो एवरेज वेट है, तो दो सौ ढाई सौ किलो तक के भी लोग आराम से दिखते थे, कोई वो बात नहीं थी भाई, बहुत बड़े लोग हैं वो साइज में।
लंबे लंबे।
तो अभी उनकी वीडियोस बनाई थी, अभी चैनल पे आई नहीं, पर अच्छा एक्सपीरियंस था, बहुत ही अनएक्सप्लोर्ड कंट्री, इधर कोई जाता नहीं, तो काफ़ी अलग एक्सपीरियंस था।
भाई सीरिया आप अभी जो आईसिस के बाद गए थे आप,
हाँ भाई, दो हज़ार ग्यारह में वहाँ पे सिविल वॉर शुरू हुआ। आईसिस तो एक संगठन है, बहुत सारे संगठन है जो वहाँ पे सिविल वॉर चला हुआ है, पावर में आना चाह रहे हैं। तो मेरे ख्याल कई संगठन है, आईसिस तो उनमें से एक है। तो कोई इलाके आईसिस कंट्रोल कर रहा है, कोई सीरियन गवर्नमेंट, कोई कर्दिश फोर्सेज, अलग अलग फोर्सेज है। तो भाई हाँ तभी गया था, सारी चीज़ें बहुत।
तो वहाँ पे तो भाई हमने मूवीज में ही देखा है किसी भी टाइम फायरिंग हो रही है, किसी भी टाइम बिल्डिंग टूटी हुई है। आप जिस एरिया में गए थे वो भी रिस्क रिस्क वाला,
हाँ हाँ हाँ, सब टूटा था भाई, कोई साबुत बिल्डिंग दिखती ही नहीं थी, कोई ऐसी बिल्डिंग है ही नहीं जो मतलब नॉर्मल हो। हर बिल्डिंग में किसी के दरवाजे गायब है, किसी की खिड़कियाँ गायब है, किसी में वॉश बेसिन गायब है, सब टूटा हुआ था भाई।
तो आप करने क्या गए थे वहाँ और आप रुके कहाँ, क्या था उस?
<laughs> भाई एक होटल में रुका था, वो होटल उन्होंने थोड़ा रीबिल्ड कर रखा था, तो उस होटल में रुका और यही देखने गया था भाई लोग कैसे रह रहे हैं अभी भी भाई, और कोई लोगों की कमाई नहीं है, बिल्कुल इतनी गरीबी में रह रहे हैं। मैंने टैक्सी कराई, टैक्सी का किराया था इंडिया के, बहुत सस्ता देश है भाई, इंडिया के पचास साठ रुपये मेरा टैक्सी का किराया बना, और वो मेरे को मेरे होटल तक छोड़ के आया सिटी सेंटर से, और वो दिन में बारह घंटे टैक्सी चला के और बोला काम मिलता ही नहीं, वो तो आप अंग्रेज अंग्रेज तो नहीं हो, आप फॉरनर थे तो काम मिल गया। बोला मैं टैक्सी खड़ी करती, मैं फौज में भी नौकरी करता हूँ सीरियन सरकार के लिए। बोला बारह घंटे टैक्सी चलाता हूँ, बारह घंटे मैं फौज में काम करता हूँ, इसके बीच में मेरे को सोना मिल गया तो मैं सो लेता हूँ दो तीन घंटे, और पूरे दिन में बोला मैं पैसे कमाता हूँ दो सौ से ढाई सौ रुपये एक दिन में। तो साल के पाँच से छः हज़ार रुपये कमाता है, जिसमें खुद की फैमिली बच्चे उसको सबको पालना है, इकलौता पैसे कमाने वाला आदमी चौबीस घंटे काम करने के बाद। ये हालात है भाई।
पॉपुलेशन बहुत कम हो गई ना इस कंट्री की।
पॉपुलेशन तो सारी बाहर जाने लग रही है देश छोड़ के, माइग्रेट करने का।
वो भी वो भी डोंकी करते हैं ना अपने देश।
हाँ वो पर उनका तो जायज़ है यार, उनका डोंकी करना जायज़ है, वहाँ कंडीशन है ही नहीं रहने लायक।
भाई क्या फायदा डर डर के रहना ऐसी कंट्री।
जो लोग रह रहे डर डर के रहना भाई, कुछ नहीं पता। ऐसे ऐसे मैंशन है भाई, लग्जरी विलाज मैंशन खाली पड़े, लोग छोड़ के भागे, क्योंकि कभी भी आए गोली मार के मार जाएंगे वो तो।
भाई ये जो गैंग्स हैं आईसीएस ये साले वहाँ करना क्या चाहते हैं, जहाँ लोग ही नहीं बचेंगे किस पे वो रूल करेंगे?
भाई वो एरिया टेरिटरी का कंट्रोल है, वो चाहते हैं टेरिटरी हमारे अंडर आ जाए, इधर इतना तेल है सीरिया के नीचे, वो फ्यूल हमें मिल जाए, और जो लोकेशन है बहुत स्ट्रेटेजिक है, ये लोकेशन हमें मिल जाए, आसपास सारी कंट्रीज में हम डोमिनेट कर सके, तो ये इनका कारण है। वहाँ से अमेरिका भी लगा हुआ है, कुछ ना कुछ अमेरिका भी करता रहता है। तो भाई लोगों की कंडीशन जितनी बुरी होए बावजूद भी, मतलब रोटी उनको यूँ नहीं पता शाम को हमें रोटी मिलेगी या नहीं मिलेगी, जेन्युइनली खुद का नहीं पूरे परिवार का नहीं पता शाम को हम क्या पता भूखा सोना पड़े, क्या पता दस दिन में हम भूख से ही मर जाए, लोगों को ये हालात है। फिर भी भाई दुकान पे जाके मैं चीज़ें खरीदता, बोलते नहीं हम पैसे नहीं ले सकते, आप हमारे मेहमान हो। भाई वो लोग जब ये चीज़ करते हैं ना, बहुत दिल छुआ भाई उस देश में तो। और मेरी वीडियोज़ में है यार, एक लड़का, मैं छोटा सा बच्चा था, उसकी दुकान से मैंने संतरा उठाया, मैं बोला संतरे के पैसे बता, बोला माफ़ी हिसाब, मतलब कोई हिसाब नहीं, बोला ये मेरे ज़मीर, मेरा ज़मीर मुझे इजाज़त नहीं देगा कि मैं अपने मेहमान से एक संतरे के पैसे ले लूँ, यूँ बोल रहा हूँ यार।
अच्छा।
कितनी अच्छी बात है भाई ये।
भाई बहुत अच्छे लोग हैं यार।